आप ही से कर लूं, ये कैसा एक अजब गजब खेल है। हम हालांकि eknath shinde पर बात करने बैठे थे कि कहां को भवन में जाकर बैठ गए eknath shinde, कहां तो सरकार बनाने की फॉर्मेलिटीज में शामिल होना था, लेकिन अब एक और पेच आ गया। चंद्रशेखर बावनकुले ने कहा भाई पांच तारीख को शपथ ग्रहण होगा। आज तक विधायक दल का नेता बीजेपी का नहीं चुना गया, क्या संकट है ये?
देखिए, तेईस तारीख को चुनाव परिणाम आया था और अभी दो दिन पहले जब eknath shinde ने मुंबई में जब पत्रकार वार्ता ली थी और जब उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि मैं अवरोध नहीं हूँ, कोई सरकार बनाने में कोई अवरोध नहीं आएगा, प्रधानमंत्री से मेरी बात हो चुकी है, अमित शाह जी से मेरी बात हो गई है और जिससे मतलब मुख्यमंत्री बनाएंगे मेरा सरकार को सहयोग रहेगा।
हाँ।
तो ये बात लग रही थी कि अब सरकार बनना बहुत आसान होगा और जल्दी ही अड़तालीस घंटे में सरकार बनेगी। लेकिन मुझे लग रहा है कि थोड़ी परिस्थितियां बदली जब देवेन्द्र फडणवीस, अजीत पवार और eknath shinde दिल्ली आते हैं, गृह मंत्री अमित शाह से उनकी मुलाकात होती है, देर रात तक बैठक होती है। उसके बाद मुझे लगता है कि कुछ चीजें ऐसी बैठक में रही होगी। अभी जो सब सार्वजनिक तो बैठक में बंद दरवाजे में क्या होता है हाँ। ये सार्वजनिक नहीं होता है, लेकिन जो एक खबर छनकर आ रही है यह है कि eknath shinde चाहते थे कि मैं उप मुख्यमंत्री बनूं तो मेरा कद मुख्यमंत्री से कम नहीं रहना चाहिए। ये लगे कि मैं भले उप मुख्यमंत्री बनाऊं, शिवसेना का सरकार के अंदर एक सम्मानजनक स्थिति है।
और वहीं पर बात बिगड़ गई। वो जो तस्वीरें भी वायरल हुई, वो जो तस्वीरें बाकायदा ट्विटर पर आई कि भाई सब खुश हैं, अजीत पवार भी खुश हैं, प्रफुल्ल पटेल भी खुश हैं, देवेन्द्र फडणवीस भी खुश हैं, और चेहरा सुजाए हुए मायूस से eknath shinde एक तरफ हाथ में हाथ बांधकर खड़े हुए दिखे।
नहीं, मुझे लगता है देवेंद्र eknath shinde का मतलब जो खुशी, मतलब चेहरे पे हंसी बहुत कम आती है, वो हमेशा गंभीर रहते हैं।
हाँ, अच्छा, हाँ,
आप मतलब आप अगर आप देखेंगे तो शायद ही आपको कोई eknath shinde का फोटो दिखेगा जिसमें बहुत खिलखिलाकर हंस रहा है या बहुत मुस्कुरा रहा है। वो बहुत गंभीर तरह के व्यक्ति, खुश भी होंगे तब भी चेहरे पे उनकी खुशी नजर नहीं आती, कई बार वो गंभीर रहते हैं। वो उससे मैं यह नहीं कहा जा सकता कि वो खुश नहीं थे, लेकिन ये बात सही है कि उस बैठक में उन्होंने कई बातें अमित शाह से बात की थी, उसमें उन्होंने विभागों को लेकर बात की।
ठीक है,
उन्होंने जो प्रस्ताव दिया, जो खबर है कि भाई जितने भारतीय जनता पार्टी के कैबिनेट मंत्री होंगे उतने ही हमारे मंत्री होना चाहिए। इसके अलावा कहा जा रहा है कि उन्होंने गृह मंत्रालय की जिद की कि भाई गृह मंत्री मेरे पास होना चाहिए। उसके पीछे उनका एक तर्क था कि जब भारतीय जनता पार्टी की जो पहली बार जब सरकार शिवसेना के साथ बनी थी, जिसमें मनोहर जोशी मुख्यमंत्री बने थे, उस समय गोपीनाथ मुंडे उप मुख्यमंत्री थे, गृह मंत्रालय उनके पास था। फिर नारायण राणे मुख्यमंत्री बने तो गोपीनाथ मुंडे के पास रहा। फिर कांग्रेस की सरकार आई, विलासराव देशमुख मुख्यमंत्री बनते हैं, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के उप मुख्यमंत्री बनते हैं तो उनके पास आर आर पाटिल के पास गृह मंत्रालय रहा। दो हज़ार नौ में जब सरकार बनी कांग्रेस की, तब भी छगन भुजबल गृह मंत्री बने थे, तब भी राष्ट्रवादी कांग्रेस के पास रहा, मुख्यमंत्री का पद कांग्रेस के पास रहा। उसके बाद दो हज़ार चौदह में जब देवेन्द्र फडणवीस मुख्यमंत्री बनते हैं तो देवेन्द्र फडणवीस के पास गृह मंत्रालय रहा। हाँ। उसका कारण अलग था। उसका हाँ। कारण यह था कि उस समय शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी अलग अलग चुनाव लड़े थे, गठबंधन में चुनाव नहीं लड़े थे।
नहीं, ये ये तो चलिए eknath shinde पर तो आएंगे कि भाई वो होम मिनिस्ट्री पर अंगद का पांव गड़ा कर बैठ गए, लेकिन ये क्या ये ऐतिहासिक है, ये भी हिस्टोरिक है कि शपथ ग्रहण की तारीख और समय तय हो गया और ये पता नहीं है कि मुख्यमंत्री बनेगा कौन, विधायक दल का नेता अभी तक चुना नहीं है, महायुति की कोई बैठक हुई नहीं। समीर, ये ये हिस्टोरिक है क्या?
देखिए, मुझे लगता है बात निश्चित रूप से डेट डिक्लेयर कर देना और भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल की बैठक न होना भी मुझे लग रहा है एक लंबा समय हो गया। लेकिन देखिए, इसमें कोई बड़ा पेच नहीं है। भारतीय जनता पार्टी दो केंद्रीय पर्यवेक्षक भेज देगी, सूची जारी कर देगी, इन्हें केंद्रीय पर्यवेक्षक बनाया गया है, वो maharashtra जाएंगे, मुंबई जाएंगे, मुंबई में विधायक दल की बैठक होगी, नाम तय होगा, उसका नाम सार्वजनिक हो जाएगा, तय हो जाएगा ये मुख्यमंत्री बन रहे हैं।
हम्म नहीं, ये इतना नहीं, लेकिन अभी तक जो देवेंद्र, लेकिन समीर जी, अभी तक जो देवेन्द्र फडणवीस के नाम का प्रोजेक्शन है, क्या उसमें कोई पेंच है?
लेकिन उसका कारण ही है, उसका कारण हाँ
भाई अगर देवेन्द्र फडणवीस के नाम पर भाई संघ की भी सहमति है, बीजेपी आला कमान भी चाहता है, तो घोषित हो चुका होता आधिकारिक तौर पर, कहीं तो घुट्टी गुंडी फंसी है ना।
देखिए, मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी का एंड पे कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लग रहा है eknath shinde के साथ नेगोशिएशन पूरा पार्टी का हुआ नहीं होगा। हाँ। और एक भारतीय जनता पार्टी चाहती होगी कि पहले eknath shinde के साथ है सरकार कैसी बनेगी, कैबिनेट में कितने मंत्री होंगे, किसको कैबिनेट मिलेगा, क्या एमएस होगा, विभाग किसके पास जाएगा, हाँ। इसमें eknath shinde का क्या रोल होगा, अजित पवार की क्या भूमिका होगी। मुझे लग रहा है पहले अमित शाह पूरी पिक्चर क्लियर करना चाहते हैं, उसके बाद मुख्यमंत्री पद के नाम की घोषणा होगी।
हाँ,
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री मुझे लग रहा है कि देवेन्द्र फडणवीस होना चाहिए।
देवेंद्र ही होंगे, देवेन्द्र फडणवीस ही होंगे। हाँ,
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में इलेवन तौर पे क्या निर्णय होगा इसका मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन 2014 से लेकर 2019 तक का देवेन्द्र फडणवीस का जो कार्यकाल रहा है, बहुत शानदार कार्यकाल रहा, बहुत अच्छे नेता।
हम्म।